हमारे साथ है राजस्थान सरगार के नव न्यूक संसदिय कार्य मंत्री जोगराम पटेल जो की पूरी तरह से संभवित माना जा रहा था कि इनको कोई महत्पूर्ण विफाग मिलेगा कानून से जुड़ा हुआ इनके जो जिस तरह के इनको बुद्धी जी भी माना जाता है बिनान समाम जिस तरह की डिबेट्स इनकी रही है उसको देखते हुए आज हम इनी से जानेंगे किस तरह की इनकी जो कारिप्रणाली रहेगी और मंत्री बनने के बाद इनका सबसे पहला का इस्टेब है सबसे पहले तो मैं आपके पर्चेज चैनलर की मार पत मेरे सबी दर्शकों का मत दाताओ, का समर्तकों का अभारविद करताओ मेरे स्थ नेटवर्तों और आदली मुक्री मंत्री जी का भी अभार विद करताओ, उनों ने मुझे यह सेवा करने कावसर दिया हम इसको सेवा का आउश्र मानते हैं मैं सामानी परिवार से आता हूँ लेकिन फिर भी मुझे जो जिम्मवारी दी है वो जिम्मवारी को मैं निश्ठा से निभाऊँगा जहां तक मंतरी के पद का स्वाल है या हमारे प्रात्मिक्ता है हम सब का इदाई तो है कि हम अपरादियों में भै और फ्रयादियों में संतोस और विश्वास पैदा करें और इसी निश्ठा के साथ आगे कारी करेंगे हमारे आदिनी मुक्य मंतरी जीन इस समद में कारवई करना भी प्राब्द कर दिया है आपके समसार मातरों समसार पतरों के माधियम से आपके टीवी चैनलों के माधियम से आमजन को जानकर यह उन्होंने तीन चार स्टेफ इस समद में लिये हैं हम आपको विश्वाज देलाते हैं कि राजस्तान प्रष्टासार मुक्त होगा जिरो ट्रॉलेंस नितिव को अपनाएंगे अपरादियों में भै होगा और कम से यह तो नहीं कहता है का अपराद पूर्ण हुप से खतम होजाएगा लेकिन कम से कम अपराद होगा और अपराद अगर अपरादी अपरादी अपराद करेगा तो सिकर उसकी सजादी लाएं अज़ पिछली गहलोत सरकार में कई काम होते जनकी विरोध रहा था विपक्ष में रहकर तो उनको किस तरह लेते हैं और उस पर आपका कैश टेप रगा देखिए हमारे आदली मुख्यमति ने इस समद में आपके सभी सेनलों की महारत पर जनता को संदेश दिया है को जो जन उपियों की योजना हैं उनको बंद करने का कोई इरादा नहीं उसमें जो कमी खामी हैं उसमें दुरस्त करेंगे और दुरस्त करके उसको लागो करेंगे जैसे उदान के लिए पहले एक योजना सलते थी अनपूर्णा रसोई उसको इन्होंने नाम बदल दिया उसमें अनेक तरह के परिवत्तन कर दिये उसका कोई फाइदा जनता को नहीं मिलना है अब हमारे मुक्य मंत्री जी ने उसमें संसुदन करके उसका नाम दिया है श्रियान योजना चारिस सहर सो ग्राम के जएके उन्हां सर्सो ग्राम कर दिया है जो अन मिलेगा और उसकी कोई कोई कोश्ट नहीं बढ़ाई इसी तरह सिरिंजी भी योजना जो थी उसको भी संसुदन करके उसमें जो उप्यों की बना करके उसको लागू रखेंगे उसको बंद नहीं करेंगे ऐसी अन्यों को योजना है जो जनुपयों की है उसको बंद नहीं किया जाएगा तो ये थे संस्दी कार्यमंत्री जोगराम पटेल जिनका कहना कि अपरादियों में खौफ होना चाहिए कारिपनाली पूरी तरह से निश्पक्ष और ब्रष्टाचार मुक्त होनी चाहिए और उन्होंने ये भी विश्वास दिलाए कि पिछली गहलोस सरकार में जो जनुपयों की जनकल्यान कर योजना है उनको बिल्कुल भी बंद नहीं किया जाएगा बस उनकी समिक्षा की जाएगी और उनमें जो कोई कमिया होगी उनको दूर किये जाएगा फिलाल कैमरामेन अंशुल के साथ विजय वर्मा जनता दर्बार न्यूस के लिए